चैप्टर सेवन देख रहे हैं, सिस्टम ऑफ particles और Rotational Motion. System of particle और Rotational Motion के सवाल और जवाब देखेंगे। Give the location of centre of mass. Centre of mass की लोकेशन आपको बतानी है, उसकी पोजीशन क्या है। स्फीयर है, सिलेंडर है, रिंग है, क्यूब है, और सबकी जो मास डेंसिटी है यूनिफॉर्म है, यानी कि जो फैलाव है मास का वो यूनिफॉर्म है। एक और चीज़ इसमें पूछी गई है, क्या ये सेंटर ऑफ मास किसी भी बॉडी का वो बॉडी के अंदर ही हो सकता है, होना चाहिए? उसका उत्तर इस तरीके से है कि स्फीयर है, अगर स्फीयर को मैं इस तरीके से दिखाऊं तो बिल्कुल एक सेंटर पे होता है। अगर इस तरीके से हम सिलेंडर बना दें, बिल्कुल सेंटर पे होगा ये। ऐसे रिंग के लिए है, ऐसे क्यूब के लिए, क्योंकि ये बड़े यूनिफॉर्म, अ, मासेज हैं या यूनिफॉर्म आप कह सकते हैं कि ऑब्जेक्ट्स हैं। सेंटर ऑफ मास एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पर बॉडी का मास कॉन्सेंट्रेटेड हो। ऐसा सपोज किया जाता है कि इनका सारा मास यहाँ कॉन्सेंट्रेटेड है। अभी जो ज्योमेट्रिक शेप जो यहाँ पर बताए गए हैं इनकी यूनिफॉर्म मास डेंसिटी है। इसका मतलब इनके जो, जो भी ज्योमेट्रिक सेंटर होगा, चाहे कोई भी ले लीजिए इसमें, वहां पर सेंटर ऑफ मास लाई करेगा। जो सेंट, दूसरे का जवाब हम देंगे कि जो सेंटर ऑफ मास है बॉडी का, वो ज़रूरी नहीं है कि बॉडी के अंदर ही हो। जैसे अगर आप रिंग देखें, अब रिंग तो कुछ इस प्रकार की होती है, यानी कि यहां से हॉलो है, हॉलो है और वो इसके सेंटर में होगी अगर यूनिफॉर्म है ये भी तो, लेकिन ये सेंटर जो है वो तो इस, ये जो बॉडी है यहाँ मान लीजिए इस तरीके से पूरा इसमें ये डिस्क है, तो ये तो खाली रहेगा अंदर का पोर्शन, यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर आ जाएगी। ऐसे कोई ट्रायंगल ले लीजिए आप इस तरीके से, या कोई ऐसा ऑब्जेक्ट ले लीजिए इस तरीके का कोई, आप देखेंगे कि कहाँ पर आएगा ये इस तरीके से। एचसीएल मॉलिक्यूल जो सेपरेशन है न्यूक्लियाई, न्यूक्लियस जो दो एटम्स के बीच में जो दूरी है वो 1.27 आर्मस्ट्रॉन्ग है। एक आर्मस्ट्रॉन्ग होता है 10 की घात माइनस टेन, टेन की पावर माइनस टेन मीटर। आपको सेंटर ऑफ मास की अप्रोक्सीमेट लोकेशन पोजीशन बतानी है मॉलिक्यूल की। ये आपको बताया गया है कि जो क्लोरीन एटम है वो 35.5, 35.5 गुना है, मतलब मैसिव है हाइड्रोजन एटम से, और जितने भी, जितने भी मास है उस एटम का वो न्यूक्लियस में कॉन्सेंट्रेटेड है। ये हम जानते ही हैं कि न्यूक्लियस में, अ, प्रोटॉन बहुत भारी होता है इलेक्ट्रॉन से, न्यूट्रॉन का भी अच्छा खासा मास होता है, तो इसीलिए सेंटर में कॉन्सेंट्रेटेड है।
तो सिचुएशन कुछ इस तरीके से दी गई है, इसको हम डायग्राम से समझेंगे कि आपके पास ये हाइड्रोजन है, ये आपका क्लोरीन है, इनके बीच में दूरी यहाँ पर 1.27 आर्मस्ट्रांग दी गई है, यहाँ से यहाँ तक दूरी है 1.27 आर्मस्ट्रांग। अब आपको अप्रॉक्सीमेट लोकेशन निकालना है सेंटर ऑफ मास का। तो हम क्या करते हैं, जो डिस्टेंस दिया हुआ है मास इसका मान लेते हैं m, किसका, हाइड्रोजन एटम का। हाइड्रोजन एटम का मास जो दिया हुआ है उसका 35.5 करेंगे तो क्लोरीन आएगा। क्लोरीन एटम 35.5 गुना है हाइड्रोजन एटम के। तो अगर हाइड्रोजन एटम को हम m मानेंगे तो क्लोरीन हो जाएगा 35.5 मीटर। इसके अलावा हम चलिए मानते हैं कि इस, इनका जो सेंटर ऑफ मास है वो कहाँ कहीं यहाँ लाई कर रहा है। ये एक्स डिस्टेंस है Cl से और, और जब एक्स इस, इससे होगा तो 1.27 पूरी दूरी है, तो ये डिस्टेंस हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक सेंटर ऑफ मास H से 1.27 माइनस एक्स। अब जो सेंटर ऑफ मास है, मान लीजिए ये ओरिजिन पे है, ऐसे बनाते हैं, तब m इस, अब देखिए क्या करते हैं हम लोग, जो इसका मास है m into one point two seven minus x plus thirty five point five m into x by m plus thirty five point five m, ये क्या है, जीरो है। हम ओरिजिन पे मानते हैं तो जीरो है। ये फॉर्मूला हमें पता है, इसको सॉल्व करेंगे तो हमें, क्योंकि m यहाँ से वैसे भी कैंसिल आउट हो जाएगा, x की वैल्यू हमारी minus zero point zero three seven आएगी। और नेगेटिव क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि जो सेंटर ऑफ मास है वो बाईं तरफ है मॉलिक्यूल से, बाईं तरफ है मॉलिक्यूल से। तो जो सेंटर ऑफ मास है HCl मॉलिक्यूल का वो zero point zero three seven angstrom है क्लोरीन एटम से। इसको आप into ten to the power ten कर सकते हैं, ऐसे दिखा सकते हैं, लेकिन आर्मस्ट्रॉन्ग में चलेगा ये। एक बच्चा है जो बैठा हुआ है या बगैर हिले हुए बैठा हुआ है, एक लंबी ट्रॉली है जो मूव कर रही है, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्मली मूव कर रही है, यानी यूनिफॉर्म वेलोसिटी है इसकी, जो वेलोसिटी या स्पीड है v है। एक स्मूथ हॉरिजॉन्टल फ्लोर है, उस पे है ये। अब क्या है कि ये बच्चा जो स्टिल बैठा हुआ था ये खड़ा हो जाता है और ये भागने लगता है ट्रॉली में इस तरीके से, हाँ, किस तरीके से कि किसी भी तरीके से, एनी मैनर कहा है तो किसी भी तरीके से। आपको ये जो पूरा सिस्टम है ट्रॉली और चाइल्ड का, सेंटर ऑफ मास निकालना है, यानी कि जो स्पीड है सेंटर ऑफ मास उसकी स्पीड निकालनी है सेंटर ऑफ मास की। अगर ये बच्चा बैठे हुए हैं और उसके बाद ये अचानक से खड़ा होके दौड़ने लगता है, इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें कोई भी चेंज नहीं होगा। एक बच्चा जो किसी भी मैनर में दौड़ रहा है, जिसकी जो ट्रॉली है वो वेलोसिटी v से दौड़ रही है, लेकिन इसका कोई इफेक्ट होने वाला नहीं है। जो सेंटर ऑफ मास उसकी वेलोसिटी पे कोई भी चेंज नहीं होगा। क्यों? जितने भी जो भी फोर्स वो लगा रहा है वो इंटरनल है। इंटरनल प्रोड्यूस, इंटरनल जो फोर्सेस होते हैं उनका कोई भी इफेक्ट नहीं होता उस बॉडी पे। और क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है, बाई देखिए ये ट्रॉली इस तरीके से है, बच्चा है, बैठा है, दौड़ रहा है, ये सब इंटरनल सिस्टम है। तो ये बॉय ट्रॉली सिस्टम को हम पूरा एक सिस्टम माने तो कोई भी चेंज नहीं होगा वेलोसिटी का जहां तक सेंटर ऑफ मास का संबंध है। Show that the area of triangle contained between vector A and B is one half of the magnitude of A cross B. Area of triangle लेंगे जो A और B वेक्टर के बीच में है, उसको बताना है कि ये हाफ A क्रॉस B है। A क्रॉस B क्या होता है? A B sin theta. इसी से आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे होने वाला है। देखिए दो वेक्टर हम लेंगे, एक लेते हैं ओ के जिसको हम ए वेक्टर कहते हैं, इसका मैग्नीट्यूड यहां पर ए है। ओ एम वेक्टर लेंगे ओ और एम, ये बी हो गया। अब ये दोनों मान लीजिए थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है। अब इस ट्रायंगल ओ एम और एन को देखिए, साइन थीटा क्या होगा? M N by O N, O M, ठीक है ना। ये एम एन साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर पर हाइपोटेन्यूज, तो परपेंडिकुलर ये हो गया, हाइपोटेन्यूज ये हो गया, इसीलिए M N by O M. अच्छा एम एन तो अभी हमें नहीं पता, लेकिन हमें ये पता है जरूर है कि ये ओ एम क्या है, इसकी मैग्नीट्यूड लेंगे तो एम एन निकल के आएगा इससे, इस बी को यहां कर दीजिए B sine theta, M N क्या आ गया बी साइन थीटा। अब अगर आप कहें ए क्रॉस बी, ये बी है, ए क्रॉस बी क्या करेंगे? A B sine theta, cross product हम जानते हैं। इसमें ए क्या है, हमने ओ और के लिया, बी हमारा क्या है, एम एन है, एम एन अभी इसमें वैल्यू रखेंगे, और साइन थीटा क्या है हमारा वो भी हम रखेंगे। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि अगर हम इस ए क्रॉस बी के बारे में बात कर रहे हैं तो हमारा ओ एम और के इस पूरा अगर हम एरिया निकालना चाहें ए क्रॉस बी का या एक ए क्रॉस बी निकालना चाहें तो इसमें क्या आ रहा है, area of triangle O M K, यानी इस पूरे का this A cross B is A B sine theta. अब साइन थीटा की आवश्यकता है नहीं, साइन थीटा को हम क्या करेंगे कि हम डायरेक्टली साइन थीटा इस तरीके से लिख लेंगे क्योंकि ये हमारे पास ओके ऑलरेडी आ गया है ना। और बी जो है, बी हमने बी को कहा कि भाई बी यहां से यहां तक है और ये एम एन के बराबर है, B sine theta M N के बराबर है। तो अगर हमको बी साइन थीटा करना है, पूरा बी साइन थीटा लिखना है, तो इसकी जगह एम एन लिख सकते हैं। आप समझिए, मैंने एम एन को कहा बी साइन थीटा, तो बी साइन थीटा की इस बी साइन थीटा की जगह पूरी तरीके से एम एन रिप्लेस कर देंगे, तो एम एन लिख दिया। अब हमने क्या किया, ऊपर और नीचे दो से मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप देखिए, अगर मैं इसको इस टू को सामने ले लूं तो ये हो जाएगा टू इंटू इस हाफ को यहां रख देता हूं ओ के डॉट एम एन, ये है half into base into altitude, half into O K into M N. मतलब इस ट्रायंगल का, ये जो ट्रायंगल है इसका एरिया तो हुआ, तो एरिया ऑफ ओ एम के लिख सकते हैं इसमें, तो ये ट्वाइस हो गया। और ये कहां से शुरुआत हुआ हुई थी भाई, ए क्रॉस बी से, तो इस टू को इधर नीचे ले आइए, area of triangle O M K हो जाएगा A cross B by two, ऐसा आ जाएगा। Show that A dot B cross C is equal in magnitude to the value volume of the parallelepiped formed by three vectors A, B, C. Parallelepiped इस तरीके से होता है और एक तरीके से समझ लीजिए कि क्यूब का क्यूबॉइड वर्जन है ये। तो एक पैरेललोपिपेड है जिसकी ओरिजिन आप यहां से शुरुआत करिए, साइड दे दीजिए एक, ये साइड हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, जैसे फिगर में दिया हुआ है। वॉल्यूम क्या होगा, A cross B cross C, length into breadth into height. इसमें ओ सी कितना है, ए वेक्टर, आपका ओ बी है बी वेक्टर और ओ ए है सी वेक्टर, नहीं ओ ओ सी है सी वेक्टर, ओ ए है ए वेक्टर और ओ बी है बी वेक्टर। ओके, अब हम क्या करते हैं, एक एन कैप लेते हैं। एन कैप एक यूनिट वेक्टर है जो परपेंडिकुलर है बी और सी के, यानी ये बी और सी के परपेंडिकुलर एक एन कैप है। इसका मतलब जो एन कैप है, ये देखिए मैंने कहा ये बी है और ये सी है, हमने लिया एन कैप जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है, तो वो इस डायरेक्शन में हो गया, वो किसके डायरेक्शन में, ए के डायरेक्शन में। इसका मतलब एन कैप और ए, एन कैप है unit vector in the direction which is perpendicular, जो परपेंडिकुलर है बी और सी प्लेन के, तो एन कैप और ए इसका सेम डायरेक्शन होगा। अगर मैं कहूं बी क्रॉस सी, तो बी क्रॉस सी क्या होता है, B C sine theta N cap कर सकते हैं, है ना, ये इसका डायरेक्शन हो जाएगा। अब बी सी को हम कह रहे हैं B C sine theta N cap. Sine theta क्या है, बी और सी के बीच में साइन थीटा क्या है, ये 90 डिग्री है बी और सी के बीच में, तो 90 डिग्री लिख दीजिए, साइन 90 आपका वन होता है, तो बी सी एन कैप हो जाएगा। तो आपका अगर हम इसको लिखें ए डॉट, बहुत ध्यान से देखिएगा, A dot B cross C का मतलब क्या होता है, इस बी क्रॉस सी की जगह आप डाल दीजिए ये, यानी कि बी क्रॉस सी की जगह बी सी एन कैप। इसका मतलब हो गया ए बी सी और ये बी डॉट सी है तो बी सी कॉस थीटा, राइट। अब इसमें क्या होगा कि हम अगर इसमें एन कैप ले रहे हैं साथ में, और अगर हमको ये ए और देखिए ए भी है और एन कैप भी है, तो हम बी सी को इधर ले लें और ए और एन कैप, तो ए और एन कैप के बीच में, ए और एन कैप के बीच में क्या होगा, ए एन, इसका तो ए एन कॉस जीरो, क्योंकि मैंने बताया कि एन कैप और ए का डायरेक्शन सेम है तो कॉस जीरो आएगा, कॉस जीरो वन होता है। ये ए तो खैर यहाँ पर ए चला आएगा, बी और सी हमारे पास ऑलरेडी थे, कॉस जीरो वन हो जाएगा तो केवल ए बी सी बचेगा। तो ये आपका A dot B cross C आपका वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपिपेड आ गया, जो कि ए बी सी है, और ए बी सी हमने पहले ही बताया कि ये वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपिपेड है। Find the components along the X Y Z axis of angular momentum L of a particle, जिसका पोजीशन हमको कंपोनेंट निकालने हैं एक्स वाई जी एक्सिस में एंगुलर मोमेंटम एल किसी पार्टिकल के, जिसका पोजीशन वेक्टर आर है, जिसके कंपोनेंट एक्स वाई जेड है और मोमेंटम पी है, और पी का कंपोनेंट क्या है, P X P Y P Z. आपको ये भी बताना है कि यदि पार्टिकल घूम रहा है, मूव हो रहा है, चल रहा है एक्स, एक्स वाई प्लेन में, तो एंगुलर मोमेंटम के पास केवल जेड कंपोनेंट होगा। तो पहले हमारे पास क्या है, एल एक्स। एल एक्स को हम कैसे लिख सकते हैं, Y P Z minus Z P Y L Y, यानी कि हम इसको लिख सकते हैं Z P X minus X P Z L Z, या ऐसे लिख सकते हैं X P Y minus Y P X. ये सारा का सारा जो एंगुलर मोमेंटम है, एंगुलर मोमेंटम हमने कहा कि ये एल एक्स, एल वाई और एल, क्योंकि एल एक्स को हम लिख सकते हैं इस फॉर्म में, तो ये तीन फॉर्म हमारे पास हो गए। ये हमें पता है कि जब हम कंपोनेंट निकालते हैं एक्स वाई जेड किसी एंगुलर मोमेंटम के, जिसका पोजीशन वेक्टर आर है और कंपोनेंट उसके एक्स वाई जेड है और मोमेंटम पी है, जिसके कंपोनेंट आपको P X P Y P Z दिए हुए हैं, तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं इसको। अब जो लीनियर मोमेंटम है इस पार्टिकल के, ये बहुत ध्यान से देखिएगा, इसको आगे हम आगे रिप्लेस करेंगे। लीनियर मोमेंटम क्या हुआ, पी को हम पी अगर है तो P X I, P Y J और पी जेड की, ये हम लिख सकते हैं। इसी तरीके से पोजीशन वेक्टर निकालना चाहें तो आर, आर को लिख सकते हैं X I plus Y J plus Z की। एंगुलर मोमेंटम क्या होगा आपका, आर क्रॉस पी, यानी कि इसका और इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे। आई जे के लिखिए, एक्स वाई जेड लिखिए, P X P Y P Z लिखिए और उसके बाद इनका क्रॉस प्रोडक्ट निकाल दीजिए। इसका मतलब ये जो है एल, यानी कि L X I, L Y J, L Y J और एल जेड के किसके बराबर होगा, इसका क्रॉस प्रोडक्ट जो कि ये हो जाएगा, है ना। अब देखिएगा कि ये जो हमारे पास संख्या आई है, इसको हम कंपेयर करेंगे कोएफिशिएंट आई जे और के के से, यानी कि हमने कहा ये एल एक्स है, हमारा एल एक्स क्या है? Y P Z minus Z P Y, Y P Z minus Z P Y. इसी तरीके से ये, ये एल वाई है और ये एल जेड है, बस इतना समझ लीजिएगा। तो एल एक्स कितना हुआ हमारा, फिर से मैं लिख देता हूँ, Y P Z minus Z P Y. इस तरीके से एल वाई क्या हो गया, Z P X minus X X P Z. इसी तरीके से हमारा एल, ये जेड क्या हो गया, एक्स वाई जी तीनों ले रहा हूं मैं, X P Y minus Y P X. ये चीज़ तो ऑलरेडी आती है, मतलब ये चीज़ बहुत क्लियर है। और जब हम इसको कंपेयर करने लगेंगे, एल एक्स यहां से एल एक्स को कंपेयर करेंगे Y P Z minus Z P Y, है ना, और एल वाई को कंपेयर करेंगे एक्स पी जेड माइनस आपका जेड पी एक्स, और एल जेड को कंपेयर करेंगे इससे। जैसे हमने कंपेयर किया, आप देखिए ये चीज आ गई, पार्टिकल मूव कर रहा है एक्स वाई प्लेन में, इसका मतलब पी जेड आप जीरो कर दीजिए, सीधी सी बात है, एक्स वाई प्लेन में कर रहा है तो जेड कंपोनेंट या जो पोजीशन वेक्टर है लीनियर मोमेंटम वेक्टर का वो जीरो हो जाएगा, यानी कि जेड यानी कि पी जेड जीरो हो जाएगा। इस, इन सब जगह पे P Z zero, P Z zero डाल दीजिए आप, तो पी जेड, पी जेड जैसे आप पी जेड और जेड दोनों जीरो डाल रहे हैं ना, जेड जेड जीरो डाल दीजिए, यहाँ जेड जीरो डाल दीजिए, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, और यहाँ पर आपका आखिर में बच गया L Z X P Y minus Y P X. इसका मतलब है कि ये एक्स वाई प्लेन में जब मूव कर रहा है, कन्फाइंड है, तो जो डायरेक्शन होगी एंगुलर मोमेंटम की वो जेड डायरेक्शन में होगी। अगर आप इसको देखें वाई पी, ये जो चीज आई है ये डायरेक्टली लिख सकते हैं या फिर आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। केवल ये इसलिए बताया गया है कि आप यहाँ पर ये वैल्यू डाल, ये फाइनल वैल्यू आ गई, ये आंसर है फाइनल, और आया कैसे, ये चीज आई कैसे, वो इधर से आई है, मतलब हमने X Y L equal to R into P किया तो आर यहाँ पर हो गया, पी हो गया, इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकाला वही आया। तो ये कहाँ से आया, ये इधर से आया, तो इसमें ध्यान रखिएगा। और हमने फाइनली फिर जेड या पी जेड जीरो कर दिया क्योंकि वो एक्स वाई प्लेन में, इसका मतलब जेड कंपोनेंट उसका जीरो होगा। दो पार्टिकल जिसका मास m है, स्पीड v है, ट्रेवल कर रही है अपोजिट डायरेक्शन में अलोंग पैरेलल लाइंस, यानी एक इधर पे मूव कर रहा है, एक इधर पे मूव कर रहा है, इनके बीच में दूरी दी है d। आपको बताना है कि जो वेक्टर एंगुलर मोमेंटम है दो पार्टिकल सिस्टम का वो सेम होगा, बराबर हो गया। कोई भी पॉइंट ले लीजिए, कोई भी पॉइंट आप उठाइए और उसके अबाउट आप एंगुलर मोमेंटम लीजिए।
अब किसी भी इंस्टेंट पे, किसी भी टाइम टी पे जो दो पार्टिकल है पी और क्यू, पी और क्यू, वो इस तरीके से दिखाए गए। एक इस तरीके से जा रहा है, एक इस तरीके से जा रहा है, इनके बीच में दूरी है डी। अब एंगुलर मोमेंटम इस सिस्टम का अगर पी के अबाउट ले, ये पी पॉइंट ले ले, तो क्या आएगा, m इंटू वी, क्योंकि यहाँ पर पी के अबाउट ले रहे तो जीरो होगा, प्लस m इंटू वी, इसका भी मास ये है, वेलोसिटी ये है, और ये डिस्टेंस हो जाएगा डी यहाँ से यहाँ तक, तो एम वी डी आ गया। अब अगर इस क्यू पॉइंट को लें आप तो क्या आएगा, एल क्यू, जिसको हम एल क्यू से रिप्रेजेंट करें, तो इसका m into V plus D, अगर हम क्यू पॉइंट के हिसाब से ले रहे हैं तो अगर हम पी को देखें तो एम वी इंटू डी हो जाएगा, लेकिन अगर क्यू का खुद का देखें तो m into V into zero, क्योंकि डिस्टेंस जीरो है, लेकिन पी का डिस्टेंस डी है, जैसे हमने पहले निकाला एल क्यू, एल जैसे पी निकाला वैसे एल क्यू, ये एम वी डी आ गया। अब दो पॉइंट तो हमने ले लिए, हमको असली चीज ये करनी है कि एक कोई मिडिल, कोई भी एक पॉइंट ले लीजिए, वहां पर भी एम वी डी आना चाहिए। तो एक आर पॉइंट लेते हैं, इसकी दूरी मान लीजिए वाई है, तो ये पूरा डिस्टेंस डी है, तो ये कितना हो जाएगा डी माइनस वाई, यहां से यहां तक दूरी होगी डी माइनस वाई। अब एंगुलर मोमेंटम निकालेंगे हम इस आर के अबाउट, यानी कि एल आर निकालेंगे, तो क्या होगा, M V into D minus Y plus M V into Y. इसको रीअरेंज करेंगे, आप देखेंगे ये दोनों कैंसिल आ जाएंगे, केवल एम वी डी आएगा। तो ये पहली इक्वेशन, ये दूसरी इक्वेशन और तीसरी, तीनों निकालने पे हमें पता चला एल पी, एल क्यू और एल आर तीनों बराबर है। इसका मतलब एंगुलर मोमेंटम इस सिस्टम का ये किसी भी पॉइंट के अराउंड लेंगे तो आपका आएगा एक जैसा ही। A non-uniform bar of weight W is suspended at rest by two strings of negligible weight as shown in figure. तो एक नॉन यूनिफॉर्म बार है जिसका वेट W है और वो सस्पेंड किया गया एट रेस्ट, मतलब रेस्ट पे है। दो स्ट्रिंग है, एक ये वाली स्ट्रिंग दिख रहे हैं आप, एक ये स्ट्रिंग है जिनका वेट कुछ भी नहीं है। जो एंगल बन रहा है वो है 36.9 और वर्टिकल से और 53.1। जो बार है उसकी दूरी है 2 मीटर। आपको डिस्टेंस निकालना है, कैलकुलेट द डिस्टेंस डी, ये डिस्टेंस डी निकालना है सेंटर ऑफ ग्रेविटी का, इस बार का, उसके बाएं लेफ्ट हैंड से। इसको निकालने का तरीका क्या है, पहले तो हम फ्री बॉडी डायग्राम इसका समझें तो क्या होगा। इस ब्लॉक को मैं बनाता हूं ऐसे, यहां इस वॉल से इसकी टेंशन है टी वन, राइट, ये एंगल 36.9 तो ये एंगल भी 36.9 है ना, ये वर्टिकली अपोजिट हो जाएंगे। अब ये थीटा है तो ये, ये टी वन है तो ये टी वन कॉस थीटा हो जाएगा और ये हो जाएगा T one sine theta. Theta theta इसमें 36.9 है, ये डब्ल्यू जा रहा है, ये डिस्टेंस डी है। यहां पर देखिएगा, यहां पर क्या हो रहा है, ये एंगल 53.1, मतलब अगर इसको थीटा, इसको भी थीटा या थीटा वन या फाइव मान लें, इसका मतलब ये भी थीटा, तो इसका मतलब ये अगर टेंशन टू है तो ये टी टू कॉस थीटा और ये हो जाएगा टी टू साइन थीटा। मेरी हैंडराइटिंग और डायग्राम बहुत खराब है तो इसको प्लीज थोड़ा सा मेरे साथ बेयर करिएगा, समझिए, समझने की कोशिश करिएगा इसको। अब लेंथ दो है, टी वन टी टू हमने टेंशन मान लिया, मैंने आपको सब दिखा दिया। अब क्या करेंगे, हम ये देखेंगे कि जो ट्रांसलेशन इक्विलिब्रियम है इसका मतलब ये रेस्ट पे है। सीधी सी बात है कि जो इसका साइन कंपोनेंट है वो इसके साइन कंपोनेंट के बराबर, मतलब जो इधर कंपोनेंट है साइन का वो इधर कंपोनेंट है, इस जगह पे जो है वो इस जगह पे। तो T one sine thirty six point nine will be equal to T two sine fifty three point one. T one by T two निकालिए, इन दोनों की वैल्यू निकालिए, फोर बाई थ्री आएगा, यानी टी वन आ गया चार बटे तीन टी टू के। ये हो गया ट्रांसलेशन इक्विलिब्रियम। अब रोटेशनल इक्विलिब्रियम के हमको ये और ये लेना पड़ेगा ना, तो अगर रोटेशनल इक्विलिब्रियम की बात करें तो हम क्या करेंगे, टॉर्क लेंगे सेंटर ऑफ ग्रेविटी के अबाउट। तो टॉर्क किस तरीके से लिया जाता है, देखिए ये फोर्स यहां लग रहा है, मतलब टी वन कॉस thirty six point nine, और ये यहां से यहां दूरी है डी। अब ये है टी टू कॉस fifty three point one, या यहां से यहां दूरी कितनी है, इतनी दूरी कितनी होगी, ये कुल मिला के दो है, ये डी है तो ये हो जाएगा टू माइनस डी। तो टू माइनस डी मतलब T one cos thirty six point nine into D, इसका इंटू डी किया और इसके साथ हम करेंगे ये वाले के साथ टू माइनस डी, तो ये इसको बराबर कर दीजिए। अब हम जानते हैं टी वन और टी टू के बीच में रिलेशन निकाल चुके हैं, टी वन है four by three T two, सारी वैल्यू यहाँ रखिए से आपको, क्योंकि टी टू टी टू वैसे भी कैंसिल हो जाएगा। आप डी सॉल्व करिए, डी आपका जीरो पॉइंट सेवन टू मीटर आएगा। तो जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है बाएं से अगर निकाला जाए तो पॉइंट सेवन टू मीटर आएगी। एक कार है 1800 केजी की, जो दूरी है फ्रंट और बैक एक्सल की वो 1.8 मीटर है। इसकी centre of gravity 1.05 front axle से पीछे है। आपको बताना है क्या फोर्स एग्जर्ट हो रहा है लेवल ग्राउंड द्वारा फ्रंट व्हील पे और बैक व्हील पे।
तो कुछ इस तरीके से हमने बना दिया कार वगैरह। मास 1800 केजी है। जो फ्रंट और रियर एक्सल है उसके बीच में दूरी 1.8 मीटर है। जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो, वो वन पॉइंट इन्होंने दिया हुआ है कि centre of gravity 1.05 behind the front axle. तो फ्रंट एक्सल से यहाँ से लेकर यहाँ से दूरी लेंगे 1.05, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ आएगी। ओके, तो जो अलग-अलग फोर्स इस पे लग रहे हैं कार पे वो क्या है, इस पे मान लीजिए आर, आर एफ है, फ्रंट आर एफ हमने लिया, अगर ये इस तरीके से मैं कार बनाऊं, यहाँ पर है R F reaction force front wheel, यहाँ पर है आर बी बैक व्हील, हम्म, ये इस डायरेक्शन में जा रही है। तो आर एफ और आर बी ये फोर्स एग्जर्ट हो रहे हैं लेवल ग्राउंड द्वारा फ्रंट और बैक व्हील पे। अब देखिएगा ये आर एफ और आर बी लग रहा है, इसका जो वेट है वो है एम जी, है ना, तो R F plus R B हो जाएगा एम जी, यानी R F plus R B आप एम जी कर सकते हो। एम जी कितना है, अट्ठारह सौ इंटू नाइन पॉइंट एट, ये आपका आ गया, ये आपका ट्रांसलेशन इक्विलिब्रियम हो गया। अब रोटेशनल इक्विलिब्रियम की बात करें तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से लेते हैं, तो R F into one point zero five will be, ये किसके बराबर होगा, आर बी इंटू दिस दूरी, ये दूरी कितनी होगी 1.8 माइनस 1.05, इतनी दूरी कुल मिला के 1.8 है, ये 1.05 है, तो ये दूरी कितनी होगी 1.8 माइनस 1.05, तो R F into one point zero five is equal to will be equal to, वो बराबर होगा आर बी इंटू दिस दूरी 1.8 इंटू 1.05। इससे भी हमारे पास रिलेशन आएगा आर एफ और आर बी के बीच में, तो R F by R B आपका आएगा 1.4 आर एफ, मतलब इसके बीच में रिलेशन बना दिया। अब हमारे पास क्या है, दो इक्वेशन आ गई, R F plus R B आपका आ गया अट्ठारह सौ इंटू नाइन पॉइंट एट यानी कि सत्रह हजार छह सौ चालीस। आर बी और आर एफ में भी रिलेशनशिप आ गया, इसमें पहले वाली इक्वेशन में कोई आर बी रख दीजिए वन पॉइंट फोर एफ, आपको यहाँ से आर एफ मिलेगा जो इधर ऐसा आएगा। आर बी निकालने के लिए उसको सत्रह, जो ये वैल्यू आएगी इसको सत्रह हज़ार छः सौ चालीस से माइनस कर दीजिए, कुछ इस तरीके से वैल्यू आ जाएगी। इसका मतलब जो फोर्स एग्जर्ट कर रहा है हर एक व्हील में। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये तो आपके पूरे दो व्हील्स पे आ रहा है ना, इसको डिवाइड बाय टू करना पड़ेगा। और जो ये वाली वैल्यू आई है, पहले तो ये वाली वैल्यू निकाली आपने आर एफ, इसको भी डिवाइड बाय टू करेंगे और इसको जो ये वाली वैल्यू निकल के आई है इसको भी डिवाइड बाय टू करेंगे, तो आपके पास फोर्स एग्जर्ट हो जाएगा ईच व्हील पे, हर एक व्हील पे। Find the moment of inertia of a sphere. Sphere का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है किसके अबाउट, टेंजेंट, उस स्फीयर के टेंजेंट के अबाउट। आपको दिया है मोमेंट ऑफ इनर्शिया उस स्फीयर का अबाउट एनी ऑफ, कोई भी डायमीटर अगर ले लीजिए तो आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया दिया हुआ है इसके डायमीटर के अबाउट, जहां पर जो कैपिटल एम है वो मास है स्फीयर का, आर आपका रेडियस है स्फीयर का।
अब आपको given the mass of mass of inertia of a disc of mass m and r, हमको ये दिया है, हम जानते हैं कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी डिस्क जिसका मास m है r है, किसी भी डायमीटर से ले जाएंगे तो m r square by four है। अब इसमें आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है किसी एक्सिस, अबाउट एन एक्सिस जो नॉर्मल है, परपेंडिकुलर है डिस्क के, और जो कहां से जा रही है, कोई, कोई भी एक पॉइंट जो एज से, एज से चिपकती हुई या लगती हुई जा रही है। तो उत्तर तो खैर ये है, कैसे आया देखेंगे। पहले तो हम इसको स्फीयर बना दें। मोमेंट ऑफ इनर्शिया स्फीयर का about it diameter, about it about it diameter two M M R square by five दिया, two M R square by five यानी कि दो बटे पांच एम आर स्क्वायर दिया हुआ। ओके, ये अबाउट डायमीटर है। तो अगर ये डायमीटर की बात करें, जो डॉटेड लाइन से आप देख रहे हैं, ये स्फीयर पूरा बनाया हुआ है, ये एम आई आपका two by five M R square है। अब ये टेंजेंट है, ये वाली टेंजेंट है ना, तो ये टेंजेंट की बात हो रही है। अब हम पैरेलल एक्सिस थ्योरम जानते हैं, बड़ी बड़ी अच्छी बात हो गई कि पैरेलल एक्सिस थ्योरम से हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं। उससे क्या है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी बॉडी का किसी भी एक्सिस के अलोंग वो बराबर होता है जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है पैरेलल एक्सिस जो सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है, ये सेंटर ऑफ मास है, इसका डायमीटर का खुद दिया ही हुआ है, और साथ में m into a square mass हो जाएगा और डिस्टेंस स्क्वायर, इन दोनों पैरेलल एक्सिस में डिस्टेंस कितना है, तो आर डिस्टेंस है, तो two by five M R square तो ये वाला हो गया सेंटर ऑफ मास से, एम इंटू ए स्क्वायर की जगह एम डालिए, ए की जगह आप आर डालिए, एम आर स्क्वायर कर दीजिए, दोनों को जोड़ दीजिए, सात बटे पांच एम आर स्क्वायर। आप समझ गए आंसर कैसा है आपका। इसी तरीके से जो मोमेंट ऑफ डिस्क है अबाउट उसके diameter one by four M R square. देखिए ये इसके लिए भी सेम हम यही काम करेंगे। जो दूसरा पार्ट दिया हुआ, वैसे ये दो अलग अलग क्वेश्चन बन सकते थे, लेकिन अब दूसरा पार्ट जो दिया है इसमें आप डायमीटर के about M R square by four, अब ये आपने कर लिया तो ये आराम से आप कर लेंगे, ठीक है, M R square by four है। इसका उत्तर जो है three by two M R square है। कैसे आया बताता हूँ। डायमीटर के about one by four M R square है, इसमें फिर से क्या लगा देंगे हम, आपका परपेंडिकुलर जो थ्योरम है परपेंडिकुलर एक्सिस का, ध्यान रखिएगा परपेंडिकुलर एक्सिस का। तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है किसी भी प्लानर, प्लानर बॉडी जो आपको दिख रही है, अब यहां पर प्लानर बॉडी आ गई, यहां स्फीयर नहीं है। About an axis perpendicular to its plane, जो एक एक्सिस है जो परपेंडिकुलर है, ये, ये परपेंडिकुलर है इस प्लेन की, परपेंडिकुलर है प्लेन के, वो किसके बराबर होगा, वो बराबर होगा जो कंपोनेंट सब सम किसका, moment of inertia about two perpendicular axis, जो कॉन्करेंट है, जो परपेंडिकुलर एक्सिस आपकी जिसके बारे में बात हो रही है, और वो प्लेन पे लाई कर रही है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया, देखिए सीधी सी बात है कि हमको, हमको एक पता है I equal to M R square by two जो हमको सवाल में दे रखा है, I equal to M R square by four ये होगी। तो दो परपेंडिकुलर एक्सिस, एक इधर एक इधर, अगर हमको इसके अगर अराउंड निकालना है तो हम क्या करेंगे, इन दोनों moment of inertia about its centre निकाल सकते हैं, हाँ, ये वाला जोड़ के और ये वाला जोड़ के half M R square plus half one by four M R square, जो कि जो कि आपका आएगा I equal to M R square by two. कहने का मतलब ये है जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया डायमीटर के अबाउट है, यानी कि एक, एक ऐसी डिस्क लीजिए, डायमीटर एक ये ले लीजिए, डायमीटर एक ले ये ले लीजिए, तो आपका इस इसके अबाउट आ जाएगा। वो कितना हो गया, one by four M R square, one by four M R square, half M R square हो गया। तो ये आपका परपेंडिकुलर मतलब जो नॉर्मल है उसमें आ जाए। अब हमको ये हमने एक डिस्क लिया, इसके अबाउट निकाल लिया। हमने क्या किया, डिस्क लिया, ये इस, ये इसके प्लेन से जा रहा है, ये इसके प्लेन से जा रहा है, इसका परपेंडिकुलर यानी सेंटर के थ्रू हमने इससे निकाल लिया हाफ एम आर स्क्वायर। अब हमारी बात है टेंजेंट की, जो टच कर रही है एज पे, ये कैसे निकालेंगे? अब यहाँ पर लगाएँगे हम थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस। इसमें क्या करेंगे कि हमारे पास ये I M R square by M R square by two आ गया, ये यहाँ लिख देंगे इधर पे, और साथ में हम जानते हैं कि ये होता है I Z dash is equal to I Z plus M A square. I Z क्या निकल के आया, M R square by two ये डाल दीजिए, मास है एम, और इनके बीच में दूरी क्या है वो भी आर है, तो M R square, M R square को हाफ एम आर स्क्वायर से जोड़ दीजिए तो तीन बटे दो एम आर स्क्वायर आ जाएगा। इस तरीके से निकलेगा। Torques of equal magnitude are applied to hollow cylinder in a solid sphere. Torque एक ही मैग्नीट्यूड का हॉलो सिलेंडर पे भी अप्लाई किया गया, सॉलिड स्फीयर पे भी अप्लाई किया गया। दोनों का मास और रेडियस सेम है। जो सिलेंडर है वो बिल्कुल फ्री है रोटेट करने के लिए, और किसके अबाउट एक स्टैंडर्ड एक्सिस है सिमेट्री की, और जो स्फीयर है वो बिल्कुल वो भी फ्री है, दोनों की बात हो रही है ना, तो वो भी फ्री है, लेकिन जो एक्सिस है वो उसके सेंटर पे पास हो रही है। Which of the two will acquire great greater angular speed after a given time? दोनों में से कौन सी ज्यादा एंगुलर स्पीड ले पाएगी? तो हम क्या करते हैं, एम और आर हम मानते हैं मासेस, ये मास हो गया सिलेंडर का और आर हो गया आपका सिलेंडर और सॉलिड स्फीयर, दोनों के ही चीजें सेम रखी हमने, तो एम और आर हम मास और रेडियस मानते हैं। अब जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है हॉलो सिलेंडर का उसके स्टैंडर्ड एक्सिस में, ये हम जानते हैं कितना है, ये आपको पता होना चाहिए। आई वन हम मानते हैं या एम आर स्क्वायर है। अब यहीं पर हम सॉलिड स्फीयर लेंगे तो आई टू हम लेंगे two by five M R square, ये भी हमें पता है। अगर आपको आइडिया नहीं है तो एक आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसमें एक टेबल दिया हुआ है बाकायदा, उसमें सब सारे की सारे जो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स हैं उनके मोमेंट ऑफ इनर्शिया दिया है, तो ये डायरेक्ट हम लिखेंगे। उसके बाद हमारे पास एक रिलेशन है टॉ, यानी कि torque equal to I moment of inertia into angular acceleration. ये अल्फा इसमें एंगुलर एक्सेलरेशन है, टॉ टॉर्क है, आई मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। हॉलो सिलेंडर के लिए, हॉलो सिलेंडर के लिए टॉ वन हम आई वन अल्फा वन कर देते हैं, सॉलिड स्फीयर के लिए tau two equal to I two alpha. अब इन दोनों को जरा डिवाइड कर दीजिए, डिवाइड क्या कर दीजिए, क्योंकि दिया ही है सवाल में दोनों के दोनों इक्वल टॉर्क लग रहे हैं, तो टॉ वन टॉ टू को बराबर कर दीजिए, डिवाइड मत करिए, बराबर कर दीजिए। जैसे आप बराबर करेंगे तो आपका I one alpha one will be equal to I two alpha two. मैं ऐसे कर देता हूँ, अल्फा टू लिख देता हूँ, तो alpha, alpha two by alpha one will be equal to I one by I two, है ना। ये दोनों वैल्यू हमारे पास है, हम दोनों को डिवाइड कर दें तो दो बटे पाँच आ गया। इसका मतलब क्या है, दो बटे पाँच कहने का मतलब ये हो गया ये वैल्यू अल्फा, इस, इस अल्फा अगर मैं लिखूं तो भाई अल्फा टू बाय अल्फा वन मेरा दो बटे पाँच है, तो सीधा मतलब पता चल रहा है कि अल्फा टू अल्फा वन से बड़ा है। अब एक और रिलेशन लगाते हैं जो एंगुलर मूवमेंट के लिए law of motion, angular movement के लिए पहली इक्वेशन है omega equal to omega zero plus alpha T. Omega zero इसमें हमारी इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी है, टी हमने टाइम लिया रोटेशन का, ओमेगा आपका फाइनल एंगुलर वेलोसिटी हो गई। तो हमारे पास क्या है, ओमेगा और टी, इसमें देखिए जो ओमेगा है, omega equal to omega zero plus alpha T, rest से शुरू है, इसको हटा, हटा दीजिए, मतलब ओमेगा जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, अल्फा के। तो जो पहली इक्वेशन और दूसरी इक्वेशन, यानी कि हमें एक इक्वेशन मिली जिसमें अल्फा टू अल्फा वन से बड़ा है, ध्यान रखिएगा पहली इक्वेशन है अल्फा टू मतलब एंगुलर एक्सेलरेशन दूसरे का पहले से बड़ा है, और दूसरी इक्वेशन में मिला पता चला कि एंगुलर वेलोसिटी जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है अल्फा के, और इसी से हमें पता चला, हम यहाँ पर देखिए alpha two greater than alpha one, alpha two omega directly proportional to alpha one या अल्फा, तो हम इसकी जगह ओमेगा टू लिख सकते हैं, ओमेगा वन लिख सकते हैं। इससे पता चल गया कि एंगुलर वेलोसिटी जो सॉलिड स्फीयर की है वो ज्यादा होगी हॉलो सिलेंडर से। एक सॉलिड सिलेंडर है जिसका मास है 20 केजी, वो रोटेट कर रहा है, एक एक्सिस है जिसकी एंगुलर वेलोसिटी है 100 रेडियन पर सेकंड, जो रेडियस है सिलेंडर का 0.25 मीटर है। क्या काइनेटिक एनर्जी एसोसिएट करेंगे इस रोटेशन से, रोटेशन क्या किसका, सिलेंडर का। अब क्या काइनेटिक एनर्जी एसोसिएट करने वाले हैं, ये निकालने वाले हैं। आपको मैग्नीट्यूड निकालना है एंगुलर मोमेंटम का इस सिलेंडर का इस एक्सिस के अबाउट। देखिए करके चलते हैं, जो चीजें दी गई हैं उनको हम डायरेक्ट लिख लेते हैं। मास 20 केजी दिया हुआ है, इसको लिखेंगे, एंगुलर वेलोसिटी आपको दी हुई है यहाँ पर ओमेगा लिखेंगे, रेडियस आपका जो सिलेंडर का है वो 0.25 लिखेंगे। अब हम जानते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ये एकदम स्टैंडर्ड चीज है, moment of inertia solid cylinder का होता है I equal to M R square by two, ये आपको पता होना चाहिए। तो M R square half M R square कर दिया तो 0.625 केजी पर केजी मीटर स्क्वायर आ गया। काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, half I omega square, I आपको पता है, ओमेगा आपको पता है, वैल्यू रखिए 3125 जूल आएगा। एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, L I into omega, I आपको पता चला है 6.25, ओमेगा भी आपने निकाल लिया, या ओमेगा तो खैर पता ही है, 100 दिया हुआ है, दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए 62.5 जूल सेकंड आ जाएगा आपको।
एक बच्चा है, वो खड़ा है एक सेंटर पे, टर्न टेबल है। अब इनके जो हाथ है इन्होंने स्ट्रेच किए हुए हैं, आउट मतलब हाथ खोले हुए हैं। जो टर्न टेबल है उसको घुमाया गया, ये सेट रोटेटिंग, इसकी एंगुलर स्पीड है 40 रेवोल्यूशन पर मिनट। क्या एंगुलर स्पीड इस बच्चे की यदि वो फोल्ड कर लेंगे अपने हाथ को, जैसे उन्होंने खोला हुआ था, उसको बंद कर लेंगे, तो जैसे वो रिड्यूस कर रहे हैं अपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया को दो बटे पांच टाइम्स इनिशियल वैल्यू जो भी होगा आई, उसका टू बाय फाइव आई कर दिया। ये मानना है आपको कि जो टर्न टेबल है वो रोटेट कर रहा है बगैर किसी फ्रिक्शन के। एक और पार्ट है इसमें कि जो चाइल्ड, जो बच्चे की नई काइनेटिक एनर्जी है रोटेशन की, वो ज्यादा होगी पहले की काइनेटिक एनर्जी जो रोटेशन की होगी। और अब कैसे आप अकाउंट करेंगे ये इंक्रीज कहां से हुआ, ये काइनेटिक एनर्जी कैसे इंक्रीज हुई? इसका उत्तर ये है, देखिए कैसे शुरुआत करते हैं यहां से। इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी आपकी 40 रेवोल्यूशन पर मिनट है। ध्यान रखिएगा हमेशा जब ओमेगा या एंगुलर की बात आती है तो रेडियन में लेते हैं। तो 40 रेवोल्यूशन पर मिनट है, फाइनल एंगुलर वेलोसिटी हमें नहीं पता है। जो जब बच्चे ने हाथ बाहर की तरफ रखे हुए हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया I one है। जब इन्होंने हाथ फोल्ड कर लिए, जैसे हाथ फोल्ड करना मतलब बदन के करीब लेके आके उन्होंने रखे रखे तो उसको आई टू हम मानते हैं। अब ये दिया हुआ है कि जो आई टू है दो बटे पांच है I one का, ये सवाल में दिया हुआ है। अब क्योंकि कोई एक्सटर्नल फोर्स काम नहीं कर रहा तो एंगुलर मोमेंटम जो कैपिटल एल हम संज्ञा देंगे वो कांस्टेंट रहेगा। और कैपिटल एल क्या होता है, आई ओमेगा, यानी कि I two omega two will be equal to I one omega one, यानी ओमेगा टू को लिख सकते हैं I one by I two omega one. अब I one I to के बीच में रिलेशनशिप है उसको यहाँ पर रख दीजिए, यानी कि आई टू की जगह आप two by five I one रख दीजिए, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो जो वैल्यू आएगी वो आएगी सौ रेवोल्यूशन पर मिनट। ये पहली चीज हो गई। उसके बाद जो फाइनल काइनेटिक एनर्जी है वो 2.5 इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है। इसका मतलब ये है कि जो आप काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहे हैं वो क्या हो गई, टू बाय फाइव है ना, टू बाय फाइव है, फाइव बाय टू आपका कितना होता है, फाइव बाय टू होता है आपका 2.5। तो काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो फाइनल फाइनल काइनेटिक एनर्जी दो दो दशमलव पांच या पांच बटे दो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी के, ये भी कह सकते थे आप इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है वो फाइनल काइनेटिक एनर्जी के जो टू बाय फाइव दिए उस तरीके से हम कर सकते हैं।
क्योंकि काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, है ना, और हमारे पास इसके बीच में भी आई के बीच में रिलेशनशिप है। तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, half I two omega two square. Initial kinetic energy होगी half I one omega one square. अब देखिएगा कि हमारे पास हाफ और हाफ इन दोनों को हमने डिवाइड किया, जैसे हमने इनको डिवाइड किया आई वन और आई टू में हमारे पास रिलेशनशिप आ गया। देखिए ये 2.5 कैसे आया, मैं इसको ये जो बता रहा हूँ इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ये कहाँ से आया। ये I two omega two square, I one omega square, देखिए हमारे पास जो इनिशियल था वो 40 है, 100 हमने फाइनल निकाल लिया। आई वन और आई टू में रिलेशनशिप हमें पता है दो बटे पाँच। अब इनको रखेंगे तो हमारे पास 2.5 आएगा, यानी कि फाइनल जो होगी वो 2.5 ऑफ ई वन होगी। अब इस तरीके से हमें ये वाला जो, जो मैंने स्टार्टिंग में उत्तर बताया वो आया। जो इंक्रीज हुआ है रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी वो कहाँ से आया है, वो इंटरनल एनर्जी जो बच्चे की है वहाँ से आया है। एक रोप है जिसका नेग्लिजिबल मास है, उसको वुंड किया गया यानी कि रैप किया गया एक हॉलो सिलेंडर जिसका मास 3 केजी है, रेडियस इसका 40 सेंटीमीटर है। क्या एंगुलर एक्सेलरेशन होगा सिलेंडर का यदि रस्सी को जो रोप इसमें घुमाया गया उसको पुल किया जाए फोर्स 30 न्यूटन से, और क्या लीनियर एक्सेलरेशन होगा इस रोप का। आपको ये अज्यूम करना है कि जब रोप खींची जा रही है तो कोई स्लिपिंग नहीं हो रही। तो क्या क्या चीजें दी गई है इसमें, मास आपको 3 केजी दिया हुआ है ये वाला, उसके बाद रेडियस हॉलो सिलेंडर का 40 सेंटीमीटर, इसको डिवाइड कर दीजिए 100 से, 0.4 मीटर में आ जाएगा। फोर्स जो अप्लाई किया गया है वो 30 न्यूटन। अब जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है हॉलो सिलेंडर का, सिलेंडर का ज्योमेट्रिक एक्सिस के हिसाब से I equal to M R square है। एम रख दीजिए 3, आर रख दीजिए 0.4, स्क्वायर कर दीजिए और उसके बाद ये वैल्यू आ जाएगी। अब टॉर्क क्या होता है, टॉर्क होता है फोर्स इंटू जो आर है। आपके पास फोर्स आ गया, आर पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपका 12 न्यूटन मीटर आ जाएगा। एंगुलर एक्सेलरेशन के लिए, किसी भी एंगुलर एक्सेलरेशन के लिए टॉर्क कैसे आएगा, torque equal to I alpha. हम्म, तो torque, torque equal to I alpha का मतलब ये है अल्फा कितना होगा, टॉर्क बाय आई। टॉर्क अभी अभी हमने निकाल लिया 12 और आई भी निकाल लिया, ये आई आया था, यहाँ रख दीजिए, तो बारह बटे जीरो पॉइंट फोर एट यानी कि 25 रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। अगर आप अब लीनियर एक्सेलरेशन निकालना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, आर को इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए जो भी आपने अल्फा लेके आए हैं आप, तो अब 0.4 इंटू ट्वेंटी फाइव यानी कि 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर।
अगर मेंटेन करना है एक रोटर, मतलब रोटेटिंग कोई चीज है, इसका यूनिफॉर्म एंगुलर स्पीड आपको अगर मेंटेन करना है 200 रेडियन पर सेकेंड, तो इंजन को एक टॉर्क देना पड़ेगा 180 न्यूटन मीटर। आपको बताना है कितना पावर इस इंजन की को जरूरत पड़ेगी। इसमें कुछ चीजें दी गई हैं कि जो यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी है, अगर फ्रिक्शन नहीं है इसका मतलब टॉर्क जीरो है। तो प्रैक्टिस में जो टॉर्क लगाया जाता है वो जरूरी किसके लिए है, ताकि जो फ्रिक्शनल टॉर्क है उसको काउंटर किया जा सके, उसके अगेंस्ट काम किया जा सके। हम ये मानते हैं, इस सवाल में हमको मानना है कि इंजन 100% एफिशिएंट है। तो एंगुलर स्पीड ओमेगा ये 200 रेडियन पर से, पर सेकंड आपको मिला हुआ है, टॉर्क भी दिया हुआ है 180 न्यूटन मीटर। जो पावर होता है या पावर उस रोटर का P, जो टॉर्क और एंगुलर स्पीड से रिलेटेड है, कैसे रिलेटेड है इन दोनों से? पावर होता है torque into omega, torque into जो आपकी एंगुलर वेलोसिटी है, दोनों रख दीजिए यहाँ पर। 36 इंटू टेन की पावर थ्री, यानी कि 36, इसको आप किलो बोलते हैं तो किलोवाट आ जाएगा, यानी कि पावर कितनी, कितनी जरूरत होगी, 36 किलोवाट, किलोवाट यानी कि 36 किलोवाट। एक यूनिफॉर्म डिस्क है जिसका रेडियस आर है, एक सर्कुलर होल है जिसका radius R by two is cut out, मतलब इससे कट किया गया। एक यूनिफॉर्म डिस्क, उससे सर्कुलर होल, ये यहां से यहां तक आर है, ये आर बाई टू कट किया गया। The centre of the hole is at R by two from the centre of the original disc, यानी कि जो सेंटर होल, सेंटर होल का है वो आर बाई टू, अ, सेंटर, जो ओरिजिनल डिस्क के सेंटर है वहां से आर बाई टू है। आपको सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालनी है इस फ्लैट बॉडी जो इसके कट करने के बाद मिलेगी। तो ये जो है, क्योंकि सवाल इस तरीके से दिया है तो थोड़ा सा हम इसको रिफॉर्मुलेट करेंगे, यानी कि आपका ये मेन, मेन, अ, यूनिफॉर्म डिस्क थी आर, और इससे आर बाई टू ऐसे काटा गया, और क्योंकि सवाल में दिया हो गया है कि जो सेंटर ऑफ होल है, यानी कि ये जो होल है ये आर बाई टू है, तो ये इस तरीके से कटेगा, इस तरीके से नहीं कटेगा, हम्म? ये इस तरीके से कटेगा, यानी कि एक एंड पे कटेगा तभी आर बाई टू, क्योंकि यहाँ करेंगे तो आर बाई टू नहीं आ पाएगा, सेंटर से, सेंटर से आर बाई टू नहीं आ पाएगा। तो आप यहाँ पर इस तरीके से कटिंग बताएंगे इसके ओरिजिनल डिस्क से। आपको इस, इस, अ, इसको कटने के बाद, इस, ये जो पार्ट है इसको निकालने के बाद इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी बतानी है। तो ये आर बाई सिक्स आएगा और ये, अ, सेंट, जो ओरिजिनल सेंटर है बॉडी के वहाँ से इतनी दूरी होगी और ये जो कट पोर्शन है उसके अपोजिट होगा, opposite to the centre of cut portion. कैसे आएगा ये? जो मास पर यूनिट एरिया है ओरिजिनल डिस्क का, मानिए ये सिग्मा है, ऐसे मानिए, मानिए ये per unit area, mass per unit area, ये हम सिग्मा मान रहे हैं। जो रेडियस है ओरिजिनल डिस्क का वो तो आर ले, आर दिया हुआ है, तो ओरिजिनल डिस्क का मास कितना हुआ? अगर हम मास निकालने चले तो हमारे पास ये कितना एरिया हुआ इसका, पाई आर स्क्वायर। एरिया कितना होता है? Pi r square. Original r है तो पाई आर स्क्वायर। अब ये मास बाय एरिया ही सिग्मा है, तो अगर हम इससे सिग्मा मल्टीप्लाई करें तो एरिया एरिया कैंसिल होगा तभी मास आएगा। इसका मतलब हमको इसको सिग्मा को पाई आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये हमारा मास आ गया, तो ये आपकी फिगर हो गई। अब जो रेडियस स्मॉलर डिस्क का है, ये इसका स्मॉलर डिस्क का रेडियस कितना हो गया, ये हो गया आर बाई टू। हम्म, अब जो मास हो गया इसका बिल्कुल सेम उसी तरीके से हमने सिग्मा माना था, तो अब यहाँ पर जो एरिया है वो हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, लेकिन पाई इस छोटे वाले का आर बाई टू होगा ऐसे, तो pi r by two square into sigma, यानी कि ये आ जाएगा one by four pi r square sigma, जो कि अब देखें एम क्या है, ये यही तो एम है ऊपर वाला, तो ये एम बाय फोर, इसकी जगह एम रख सकते हैं, एम बाय फोर हो जाएगा। अब ओ और ओ डैश आप मान लीजिए ये सेंटर है एक ओरिजिनल डिस्क के और जो आपने डिस्क वहाँ से कट के निकाली है। अब जो सेंटर ऑफ मास की डेफिनेशन है वो ये कहती है कि जो सेंटर ऑफ मास है ओरिजिनल डिस्क की वो कहाँ है, वो ओ में वो ओ में सेंटर्ड होगी, लेकिन जो स्मॉलर डिस्क है वो कहाँ पर होगी, इस स्मॉलर डिस्क के लिए ओ डैश पे होगी। अब ओ ओ डैश दिया आपको R by two, O dash दिया आर बाई टू, तो एक बार जब अपने डिस्क का पोर्शन कट कर दिया तो जो रिमेनिंग पोर्शन है उसको हम कैसे कंसिडर करेंगे, दो मासेस। दो मासेस कौन कौन से हैं, एक कैपिटल एम जो ओ पे कंसंट्रेटेड है, एक, एक और हो गया एम डैश जो आपका अभी अभी आपने एम बाई फोर निकाला जो कंसंट्रेटेड है ओ डैश पे, राइट। ये नेगेटिव यहाँ पर इसलिए एम माइनस एम डैश होगा, नेगेटिव हम इसलिए यूज कर रहे हैं ताकि ये पोर्शन निकल चुका है, ये उसमें है तो नहीं ना, इसलिए माइनस लगा दिया। अब x मान लीजिए ये डिस्टेंस है जिस through which the centre of mass of the remaining portion shift from point O. हमने कहा कि ये O पे है, मान लीजिए किसी x डिस्टेंस पे ये शिफ्ट हो गया, इस तरफ या इस तरफ जैसे भी है, तो जो रिलेशन होता है सेंटर ऑफ मास दो मासेस का, एक जो ये पूरा हो गया, एक जो कट हो गया। अब कट को हमने माइनस दे दिया इसलिए हम इसको इसको ले सकते हैं, तो वो होगा m one r one plus m two r two by m one plus m two. अब इस सिस्टम के लिए क्या होगा कि एम वन और आर वन होगा जीरो, जो एम डैश है, अगर हम यहाँ, यहाँ पर प्लस हो रहा, हो रहा था ना, लेकिन ये माइनस एम होगा, इस, ये पहले प्लस था, देखिए माइनस एम करते ये माइनस हो गया, माइनस एम डैश, और इसका डिस्टेंस कितना है आर बाई टू।
और यहाँ पर M plus minus M dash. तो कहने का मतलब क्या है, एम डैश कितना है, एम डैश हम निकाल चुके हैं कि ये एम बाय फोर, ये जो वैल्यू हमारी है वो आपकी एम बाय फोर है, ये भी एम बाय फोर है, ये हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, ये आपका एम बाय फोर है। अब यहाँ रख दीजिए, जो संख्या आएगी वो है माइनस आर बाय सिक्स। अब माइनस आर बाय सिक्स, वैसे तो आर बाय सिक्स है, लेकिन ये नेगेटिव साइन ये बता रहा है कि जो सेंटर ऑफ मास है वो शिफ्ट हो गया ओ से लेफ्ट की तरफ, बाईं तरफ। एक मीटर स्टिक है वो बैलेंस किया गया एक नाइफ एज पे, उसके सेंटर पे। दो कॉइन, दोनों का मास पांच ग्राम है, उनको रखा गया on top, put one on top of other, एक के ऊपर एक रखा गया बारह मीटर, बारह सेंटीमीटर मार्क पे। अब जो स्टिक है वो बैलेंस है पैंतालीस सेंटीमीटर पे। क्या मास होगा इस मीटर स्टिक का? सवाल कुछ इस तरीके से है, ये डायग्राम है इसका। ये जो W है और W डैश है, W वेट है आपके स्टिक का ये वाला, और W डैश आपका है कॉइन का। कॉइन रखे गए, जो जो चीजें बताई गई हैं वो हमने डिस्टेंस से दिखा दिया। कॉइन कितने पे रखा गया, यहां से बारह, ये बारह हो गया, यहां से यहां तक बारह। और एक सेंटर पे जो नाइफ एज है वो सेंटर पे रखा गया है, कहां पर? Metre stick is balance on a, balanced on a knife edge at its centre. ठीक, अब पांच ग्राम रखा गया, इसको हम निकालेंगे, पांच ग्राम को दो करेंगे अभी। और जो स्टिक है वो बैलेंस कहां पे है, वो बैलेंस है पैंतालीस पे, पैंतालीस सेंटीमीटर पे। ओके, यानी कि आप देखें कि कुल मिला के मैं अभी इसका एक एक करके लेंथ लेता हूं। पांच कहां से आया, ये पांच सेंटीमीटर कहां से आया, पचास सेंटीमीटर कहां से आया, इस पे डिस्कस करते हैं। जो मास है मीटर स्टिक की वो मिड पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेटेड है, हम्म? यानी कि आपका मिड पॉइंट क्या होगा, अगर ये क्या है, एक इन्होंने बताया है कि मीटर स्टिक है, और मीटर एक मीटर कितना होता है, सौ सेंटीमीटर। अब सौ सेंटीमीटर का आधा कितना हुआ, सेंटर पे है ना, तो पचास सेंटीमीटर। तो यहां से लेकर यहां तक जहां ये बैलेंस्ड है उसका पचास, वो यहां से यहां तक पचास सेंटीमीटर होगी, राइट। लेकिन जो स्टिक बैलेंस है पैंतालीस पे, यहां से यहां तक पैंतालीस, तो इसका यहां से यहां तक पैंतालीस, इसका मतलब ये कितना हो गया, यहां से यहां तक पांच, पचास माइनस पैंतालीस मतलब पांच हो गया। तो मास कितना है मीटर स्टिक का, इतना मान लीजिए, मास हर एक कॉइन का पांच ग्राम है। हमारे पास कितने कॉइन है, दो कॉइन है, इसीलिए पांच और पांच दस हो जाएंगे। जब कॉइन को हमने रखा यहां पर बारह सेंटीमीटर पी से, पी से यहां बारह सेंटीमीटर रखा, जो सेंटर ऑफ मास है वो शिफ्ट हो गया पांच सेंटीमीटर द्वारा।
यहां आर से टुवर्ड्स पी, आर से थोड़ा सा पी की तरफ। जो सेंटर ऑफ मास है अब कहां लोकेटेड है, 45 सेंटीमीटर। कहां पर, 45 सेंटीमीटर पी से। तो यहां से यहां तक, ये देखिए यहां से यहां तक सेंटर है, इस, इस बॉडी का एक स्टिक है, इसका सेंटर है 50, सेंटर ऑफ ग्रेविटी तो 50 है, या सेंटर ऑफ मास कह लीजिए, क्योंकि यूनिफॉर्म बॉडी है। लेकिन जैसे ही आपने यहाँ पर दो कॉइन्स रखे, ये शिफ्ट हो गया यहाँ पर 5, तो यहाँ से यहाँ तक कितनी दूरी हो गई, 45। तो जो नेट टॉर्क लग रहा है, और ये कहें कि क्योंकि अभी इक्विलिब्रियम में है, ये घूम ना गिर रहा है ना कुछ हो रहा है, इसके आपने कॉइन रखते ही ये अपना बढ़िया तरीके से अभी भी सेटल्ड है। तो हम इसमें नेट टॉर्क निकालेंगे, या ये कहेंगे कि रोटेशनल इक्विलिब्रियम इस आर पॉइंट के अबाउट जो नेट टॉर्क है वो कंजर्व होगा, रोटेशनल इक्विलिब्रियम है क्योंकि। तो 10, अब देखिए मास यहाँ पर दो कॉइन है, 10, पांच इंटू पांच इंटू दो यानी कि 10, और ग्रेविटी लग रही है इस पे जी। डिस्टेंस कितना है इसका, देखिए यहां से यहां तक 45 और यहां से यहां तक 12, तो कितना डिस्टेंस हो गया, 45 माइनस 12। एम डैश हमें इसका हमें पता नहीं है, एम डैश एम डैश हम रख देंगे। ग्रेविटी इसका जो वेट है एम इंटू जी, यानी कि एम डैश इंटू जी ले लीजिए। अब इसका कितना डिस्टेंस है, 50, 50 माइनस 45 यानी कि ये 5 है ना, पैंतालीस इंटू पांच इक्वल टू, अब इन दोनों को अगर हम इक्वेट, वैसे तो हम इक्वेट कर सकते थे कि ये जो यहाँ लग रहा है वो यहाँ इसके बराबर है, तभी तो इक्विलिब्रियम में है, तो इसको बाएं हाथ पे ले आएंगे तो ये माइनस हो जाएगा। इससे हम एम डैश निकालेंगे जो कि 66 जी आएगा। तो मास जो मीटर स्टिक का है वो 66 जी, हम मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं ग्रेविटी को। एक सॉलिड स्फीयर है, rolls, rolls down two different inclined plane of the same height but different angles of inclination. एक सॉलिड स्फीयर है, दो अलग-अलग इंक्लाइंड प्लेन, लेकिन हाइट उनकी हाइट सेम है, एंगल अलग-अलग है। आपको बताना है will it reach the bottom with the same speed in each case. दोनों अलग-अलग अगर वो आएगा तो क्या वो जो नीचे आएगा वो सेम स्पीड से आएगा। दूसरा है will it take longer to roll down one plane than the other. अब ये तो सेम स्पीड की बात हो गई, सेम स्पीड मतलब स्पीड ज्यादा होगी तो टाइम कम होगा, वही दूसरे तरीके से सवाल पूछा गया है। वही चीज तीसरे में पूछी गई है, यदि हाँ तो कौन सा। तो पहले का उत्तर है यस, दूसरे का उत्तर है यस, तीसरे का ऑन द स्मॉल इंक्लिनेशन। कैसे मैं आपको बताता हूं। जो मास है स्फीयर का मान लीजिए एम, हाइट मान लीजिए प्लेन की एच, इस तरीके से इंक्लाइन प्लेन मानिए।
ये इंक्लाइन प्लेन से एक सॉलिड स्फीयर नीचे की तरफ आ रहा है। जो वेलोसिटी है स्फीयर की बॉटम पे मान लीजिए यहाँ पर v है, जो प्लेन के इस इंक्लाइन प्लेन के टॉप पे जो टोटल एनर्जी है वो क्या होगी, mgh, क्योंकि वेलोसिटी कुछ भी नहीं है, पोटेंशियल एनर्जी होगी। लेकिन अब ये जो आपका सॉलिड स्फीयर है जब ये नीचे की तरफ आएगा तो इसमें दोनों एनर्जी होगी। कौन कौन सी एनर्जी होगी? एक तो एनर्जी क्या कहें, इसमें दोनों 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 के दोनों तरीके के मूवमेंट होंगे। एक ट्रांसलेशन एक नीचे की तरफ भी आ रहा है और घूम भी रहा है साथ में, तो ट्रांसलेशन और रोटेशनल दोनों होगी, तो एनर्जीज भी दोनों होगी। यानी कि टोटल एनर्जी होगी half M V square plus half I omega square. जब ये नीचे आएगा, बॉटम पे आएगा, तो इस पे दोनों एनर्जी होगी, एक half M V square plus half I omega square. अब ये एम जी एच जो है वो इन दोनों में बदल गई, तो इन दोनों को इक्वेट कर देंगे हम। अब सॉलिड स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके सेंटर के अबाउट हम जानते हैं I equal to two by five M R square होता है, तो क्यों ना ये चीज रख दी जाए यहाँ पे। अब इसको रखेंगे तो एम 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 सारे कट जाएंगे, हमारे पास एक चीज आ गई, एक रिलेशन। अब हम जानते हैं v equal to R omega होता है, तो इस आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर की जगह हम v रख सकते हैं, क्योंकि we square करेंगे तो आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर ही आएगा। इन दोनों को जोड़ेंगे तो आपका आएगा seven by ten V square equal to G H. तो वी कितना आ गया, under root ten by seven G H. अब ये हमारे पास एक संख्या बन गई, इक्वेशन बन गई, एक्सप्रेशन बन गया। तो जो वेलोसिटी है स्फीयर की, वो जब नीचे आप आ रहे हैं तो ये किस पे डिपेंड कर रही है, हाइट पे, हाइट पे डिपेंड कर रही है और ग्रेविटी पे डिपेंड कर रही है। अब दोनों ही कांस्टेंट है, हाइट भी कांस्टेंट है, इन्होंने सवाल में दिया है, और ग्रेविटी भी कांस्टेंट है। तो जो वेलोसिटी नीचे पे जब आएगी तो वो सेम रहेगी, कोई भी प्लेन, दोनों प्लेन आप देख लीजिए, दोनों प्लेन से रोल किया जाए दोनों सेम रहेगी। ओके, इसको मैं जरा इस तरीके से बताऊं क्योंकि इसमें और भी चीज आपकी आ रही है। कौन सा स्फीयर ज्यादा टाइम लेगा, कौन सा स्फीयर कम टाइम लेगा, क्योंकि सवाल कुछ इस तरीके से है, will it take longer to roll down on one plane than other, if so which one and why. तो अभी हमारे पास हम क्या करते हैं, दो इंक्लाइंड प्लेन जिसका इंक्लिनेशन थीटा वन है, थीटा टू है। अब इस तरीके से हम रिलेट करें, थीटा वन लेस देन है थीटा टू से या थीटा टू बड़ा है। अब ये देखिए अलग अलग है, थीटा वन और थीटा टू। जो एक्सेलरेशन इसमें आएगा स्फीयर में जब ये रोल डाउन करेगा प्लेन थीटा वन से, तो वो होगा आपका जी साइन थीटा वन। कैसे आया ये एक्सेलरेशन, कैसे आया? क्योंकि अब तो ग्रेविटी लग रही है इसमें, अपने आप और कोई फोर्स तो लग रहा, लग नहीं रहा है। तो आप देखिए अगर ग्रेविटी इस तरीके से आ रही है तो इसके दो कंपोनेंट बनेंगे, एक तो इस, इसके अलावा एक इसके परपेंडिकुलर, यानी कि जी साइन थीटा यहाँ होगा या G cos theta, sorry cos theta होगा, और ये जी साइन थीटा यहाँ होगा।
इसके अलावा। तो जी साइन थीटा वन, क्योंकि हम इसके बारे में बात कर रहे हैं इस डायरेक्शन में, तो जी साइन थीटा वन। और जो फोर्स इस पे काम करे वो यहाँ से आप देख सकते हैं, रिएक्शन फोर्स है, एक एमजी है, एमजी का, एमजी के दो कंपोनेंट ले लिए, एक एमजी कॉस थीटा वन, एक mg cos theta, mg sine theta one, R one इसमें रिएक्शन फोर्स है। इसी तरीके से जो एक्सेलरेशन पैदा हो रहा है स्फीयर पे, जब ये थीटा टू पे आ रहा है तब क्या होगा, तब भी ऐसी इसी तरीके से लेंगे, एक रिएक्शन फोर्स है एमजी है, ये एमजी कॉस थीटा टू, ये mg sine theta two, mg sine theta two इसके डायरेक्शन में, ये आपकी हाइट है। अब आर टू इसमें नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है, थीटा टू देखिएगा, थीटा टू बड़ा है थीटा वन से, तो अपने आप साइन थीटा टू जो है साइन थीटा वन से बड़ा हो जाएगा, ये तो खैर क्लियर है ट्रिग्नोमेट्री से। इसका मतलब क्या है कि A two will be greater than A one, A two क्योंकि ये एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन क्या है, एक्सेलरेशन हमने बोला ये ए, ये आपका साइन थीटा टू, ये आपका ए टू है, ये ए वन है, तो क्योंकि sine theta two sine theta one से बड़ा है तो ए टू बड़ा हो जाएगा ए वन से। इनिशियल वेलोसिटी आपकी जीरो है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो से भेजा गया है, आपको बताया फाइनल वेलोसिटी कांस्टेंट, v constant है। अब हम पहला जो इक्वेशन है उसको ले लेंगे, जो टाइम निकलेगा वो क्या है, v equal to U plus A T. तो अगर इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो t किसके बराबर हो गए, t, t आप कह सकते हैं t हो गया आपका v बाय ए, ये v कांस्टेंट है तो आप कह सकते हैं t डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है अल्फा से या एक्सेलरेशन से, अल्फा नहीं एक्सेलरेशन आएगा इसमें। तो थी, थीटा वन के लिए टी वन होगा directly proportional to one by A one, T two के लिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा वन बाय ए टू। अब देखिए ए वन और ए टू में कौन सा बड़ा था कौन सा छोटा था, अभी भी हमने निकाल लिया। ए टू बड़ा है ए वन से, ए टू बड़ा है ए वन से, तो इसका मतलब टी टू छोटा रहेगा टी वन से, क्योंकि ये दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो स्फीयर ज्यादा टाइम लेगा नीचे आने के लिए इंक्लाइन प्लेन जिसमें इंक्लिनेशन कम होगा। एक हुप है जिसका रेडियस टू मीटर है, इसका वेट है सौ केजी, ये रोल कर रहा है, एक हॉरिजॉन्टल फ्लोर है इस तरीके से कि जो सेंटर ऑफ मास है उसका स्पीड होगा बीस सेंटीमीटर पर सेकेंड। कितना काम किया गया, how much work has to be done, कितना काम किया गया इसको रोकने के लिए। तो जो रेडियस है इस हुप का वो है आर इक्वल टू दो मीटर, दो मीटर हमको यहाँ दिया हुआ है, वेट भी आपको दिया हुआ है, मास भी दिया हुआ है, मतलब हंड्रेड के जी। वेलोसिटी इसकी दी हुई है दो बीस सेंटीमीटर पर सेकंड, मीटर में चेंज करने के लिए सौ से डिवाइड कर दीजिए तो पॉइंट टू मीटर पर सेकंड हो जाएगा। तो टोटल एनर्जी क्या है, ट्रांसलेशन एनर्जी और रोटेशनल एनर्जी, क्योंकि हुप जो आ रहा है उसमें वो घूम भी रहा है और सीधे भी चल रहा है, यानी कि रोटेशनल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी। जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है इस हुप का सेंटर के अराउंड होता है I equal to M R square.
तो टोटल एनर्जी क्या होगी? ये काइनेटिक एनर्जी होगी या ट्रांसलेशन एनर्जी होगी या आपकी रोटेशनल एनर्जी होगी। Half into I omega square, I की जगह हमने ये एम आर स्क्वायर रख दिया। हम जानते हैं v equal to R R omega होता है, तो इस, इसकी जगह आप इस, इसकी जगह आप आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर की जगह वी ले लीजिए। यहाँ पर वी आ जाएगा तो half M V square plus half M V square आपका एम वी स्क्वायर आ जाएगा। तो जो काम किया गया या, या काम किया जाएगा उसको रोकने के लिए, वो कित, वो क्या होगा? जितनी एनर्जी वो लेके आ रहा है उतना ही हमें वर्क करना पड़ेगा, यानी कि, यानी कि एम वी स्क्वायर। मास 100 दिया है, वेलोसिटी पॉइंट टू दी है, इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, 4 जूल की जरूरत पड़ेगी। एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है जिसका मास इतना है और जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इतना है। जो एक्सिस है, मतलब किसके अबाउट है, ये सेंटर से जा रही है, जो परपेंडिकुलर है, जो लाइन ज्वाइन हो रही है दो एटम्स की, उससे परपेंडिकुलर है। Suppose the mean speed of such a molecule in gas is this. मान लीजिए जो इसकी मीन वेलोसिटी या स्पीड है, जो इसकी, उसका वेग है इस मॉलिक्यूल का इस गैस में, वो 500 मीटर पर सेकंड है। और ये जो काइनेटिक एनर्जी है रोटेशन की, वो दो टू थर्ड है उसकी काइनेटिक एनर्जी ट्रांसलेशन में। आपको एवरेज एंगुलर वेलोसिटी निकालनी है इस मॉलिक्यूल की। क्या क्या चीज दी हुई है पहले लिख लेते हैं। मास ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का इतना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है इसका, इतना है, वेलोसिटी जो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की आपके पास दी है वो इतनी है, जो सेपरेशन है, जो दो एटम है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का, वो आपका आर और आर यानी कि टू आर, दो एटम जो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के हैं उसके बीच में जो दूरी है वो आपकी आर और आर, टू आर। जो मास है हर एक ऑक्सीजन एटम का वो एम बाई टू है, एम बाई टू, राइट, ये तो ठीक है। अब जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, दो का और एज अ सिस्टम टोटल, तो M by two R square plus M by two R square ये बराबर होगा एम आर स्क्वायर के। इससे आर निकल आएगा अंडर रूट आपका एक वैल्यू अंडर रूट, क्योंकि ये आर हमको निकालना है एम के टर्म्स में, तो आर स्क्वायर तो वैसे भी इसमें आप देखिए कि अगर हम इसको निकालने की कोशिश करें तो आर की एक संख्या आ रही है एम के टर्म्स में। इसका मतलब आप क्या करेंगे, जो ये वाली वैल्यू दी हुई है आई, आई वो आपका क्या होगा, देखिए M by two R square plus M by two R square आपका एम आर स्क्वायर होता है। अब ये हम आई, इसको हम आई कह रहे हैं, तो आर कैसे निकल के आएगा, एम को नीचे कर दीजिए और अंडर रूट कर दीजिए, तो आई बाय एम, आई हमारे पास है इतना, एम हमारे पास कितना है जो मास आपको दिया है, तो दोनों को यहाँ पर रख दीजिए, आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी। अब एक और चीज दी गई है, जो काइनेटिक एनर्जी है रोटेशन की वो टू थर्ड है काइनेटिक एनर्जी ट्रांसलेशन की, मतलब हाफ आई ओमेगा स्क्वायर ये है दो तिहाई हाफ एम वी स्क्वायर के। ओके, तो ओमेगा निकालने के लिए हम क्या करेंगे, वी और आर इस तरफ है, मास वास मास तो वैसे भी कैंसिल हो जाएगा, under root two by three V by R, V हमारे पास 500 है, आर हमने हमारे पास है ऑलरेडी जो हमने यहाँ से निकाल लिया, तो आपके पास ये वैल्यू आएगी 6.80 इंटू टेन की पावर ट्वेल्व रेडियन पर सेकेंड। एक सॉलिड सिलेंडर है, rolls up an inclined plane of angle of inclination 30 degree. एक सॉलिड सिलेंडर ऊपर की तरफ जा रहा है, इंक्लिनेशन है 30 डिग्री जिस प्लेन पे वो जा रहा है। At the bottom of the inclined plane the centre of mass of the cylinder has a speed of 5 metre per second. जो बॉटम है इंक्लाइंड प्लेन, जहां जो इंक्लाइंड प्लेन के जो बॉटम है, at the bottom of the inclined plane जो सेंटर ऑफ मास है सिलेंडर का, उसकी स्पीड बताई गई है 5 मीटर पर सेकेंड। आपको बताना है how far will the cylinder go up the plane, कितनी दूरी तक ये जाएगा ऊपर की तरफ और कितना समय ये लेगा, how long will it take to return to the bottom, कितना समय लेगा ये वापस आने के लिए। सवाल ये है कि ये, ये आपका सॉलिड सिलेंडर है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ जाके ये कब रुक के वापस आएगा ये आपको बताना है। तो जो सॉलिड सिलेंडर है उसके जो चीजें दी हैं वो पहले लिख लेते हैं। इनिशियल वेलोसिटी इसकी 5 मीटर पर सेकंड है वो इस जगह पे, थीटा आपको 30 डिग्री दिया हुआ है और हाइट जो हाइट कितनी वो आगे लेगा वो हमको पता करना है। मान लीजिए इसको एच लेके चलते हैं, चलिए एच लेके चलते हैं, तो ये एच ले लें। एनर्जी जो सिलेंडर की है एक पॉइंट ए पे, आप देखिएगा इस जगह पे ये घूम भी रहा है और इसमें कुछ एनर्जी भी है, यानी कि यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी रोटेशन की जो है वो ट्रांसलेशन के बराबर है, यानी कि हाफ आई ओमेगा स्क्वायर और हाफ एम वी स्क्वायर बराबर है। लेकिन बी पॉइंट पे जाके ये रुक जाता है क्योंकि इसके आगे वो बढ़ नहीं पा रहा है, यहाँ पर उसके पास केवल पोटेंशियल एनर्जी होगी और कुछ नहीं होगा। तो law of conservation of energy अगर हम लगाएं तो हमारे पास half I omega square, half M V square और एम जी एच, ये तीनों बराबर है, ठीक, ये तीनों बराबर हो गए, वो हमने पहले ले लिया। सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, सॉलिड सिलेंडर का हाफ आई एम स्क्वायर। अब हम क्या करेंगे, लॉ लगा रहे हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का, क्या है कि जो यहां पर एनर्जी होगी यानी कि half I omega square plus half M V square वो बराबर होगी एम जी एच के, तो half I omega square plus half M V square equal to M G H. I की जगह आप ये रख दीजिए हाफ एम आर स्क्वायर, तो कुछ इतना आ गया।
अब देखिएगा कि जो v equal to R omega है, इसकी जगह हम v की जगह आर ओमेगा, मतलब आर ओमेगा की जगह v रख सकते हैं। तो half v square, mass mass तो वैसे भी कैंसिल हो जाएंगे, तो हाफ वी स्क्वायर, ये आपका half v square plus g H. तो इससे हमें क्या मिला, वी स्क्वायर जी एच के टर्म्स में, या ये कहें कि एच निकालने की सुविधा हो गई हमें, three V square by H. V हमारे पास उन्होंने बताया है 5 है और जी आपका 9.8 है, इसको रख दीजिए, आपका हाइट मिल जाएगी। अब साइन थीटा कितना है इसमें, ये थीटा ये है एच, मतलब साइन थीटा होता, होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, यानी कि आपका एच बाय हाइपोटेन्यूज ए और बी है ना, तो B C by A B, ये तो एच हो गया, ये ए बी यहाँ है। तो अगर ए बी निकालना होता है H by sine sine thirty, sine thirty होता है हाफ, तो 1.91 बाय 0.5 यानी कि 3.82 आ जाएगा, यानी कि सिलेंडर 3.8 मीटर इस इंक्लाइन प्लेन पे यहां से यहां तक ये चलेगा। अब रेडियस ऑफ गायरेशन के, जो वेलोसिटी है सिलेंडर की किसी भी इंस्टेंट पे, जब वो रोल बैक हो रहा होता है बॉटम पे, तो किस तरीके से आएगा, हमारे पास एक रिलेशन इस, ये है, ये आपको पता होना चाहिए, ये हम थ्योरी में देख चुके हैं। तो अब हमारे पास कुछ चीजें आ गई, हमारे, हमारे पास एक बहुत बढ़िया एक्सप्रेशन था ये वाला, यानी कि sine thirty H by A B, ये इसमें क्या करेंगे हम, एच की जगह हम ए बी साइन थीटा लिख देंगे जो हम वहां से लेके आए, one plus K square by R square. अब सॉलिड सिलेंडर के लिए के स्क्वायर होता है आर स्क्वायर बाय टू, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो के स्क्वायर, इसकी जगह के स्क्वायर की जगह हम आर स्क्वायर बाय टू रख देते हैं, R square R square cancel, one by two, one plus one by two हो जाएगा थ्री बाई टू, और आपका ये टू ऊपर जाएगा फोर, फोर बाई थ्री, तो G into A B sine theta. ये आपका एक रिलेशन आ गया वी का, है ना, अंडर रूट को मैंने आपका हाफ कर दिया पावर, तो जो टाइम लगा उसको रिटर्न होने में बॉटम में आने के लिए टाइम क्या होंगे, अब डिस्टेंस बाय, अब डिस्टेंस में हम तो एक चीज निकाल चुके हैं, है ना, तो अब टाइम हो जाएगा, मतलब आप ये कहिए कि A B speed is equal to distance by time होता है, आपको टाइम निकालना है तो डिस्टेंस बाय स्पीड कर दीजिए, स्पीड डिस्टेंस कितना है ए बी, वेलोसिटी इसकी वी हो गई, यानी ए बी बाय ये वेलोसिटी, वेलोसिटी क्या हम निकाली थी अभी, ये वाली वेलोसिटी निकाली थी, ये वाली, इसको नीचे रख दीजिए। अब इसको जरा सॉल्व करेंगे, रीअरेंज करेंगे तो आपके पास जो जो वैल्यू है, क्योंकि हमारे पास जी वी है, ए बी वी है और साइन थीटा भी है, थोड़ा सा रीअरेंज कर लेंगे, वैल्यू रख देंगे और आपके पास 0.764 आ जाएगा। तो जो टोटल टाइम इसने उन्होंने लिया वो है 0.764 और 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, इतने सेकंड आ जाएगा। तो ये सवाल जवाब हुए इस टॉपिक के। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।